नमस्कार दोस्तों, technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं वीवो का स्मार्टफोन जिसका नाम है vivo Y21। तो आज करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस जान लेते हैं। तो ये आपको ऑफलाइन स्टोर पर मिल जाएगा four G B sixty four G B variant मात्र तेरह हज़ार रुपये में। ऑनलाइन स्टोर पर ये आपको चौदह हज़ार रुपये के आसपास मिलता है। बॉक्स में सबसे ऊपर जियो एक्सक्लूसिव लिखा हुआ है, यानी कि अगर आप इसके फर्स्ट स्लॉट में जियो का सिम यूज करते हैं तो आपको जियो की ओर से बेनिफिट्स दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको मोबाइल का डिजाइन बॉक्स में देखने को मिल जाता है। बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं eight M M trendy slim design, यानी कि काफी थिक ये स्मार्टफोन रहने वाला है, जिसमें आपको मिलेगी फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, एटीन वॉट का fast charger, four G B RAM plus one G B virtual RAM आपको इसमें दी गई है। बॉक्स प्राइस पर नजर डालें तो seventeen thousand nine hundred ninety rupees आपको बॉक्स पर प्राइस लिखी हुई मिलती है। तो चलिए जल्दी से अनबॉक्सिंग करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। फाइनली बॉक्स कर दिया है ओपन। सबसे ऊपर आपको एक मिनी बॉक्स नजर आएगा जिस पर वीवो की ब्रांडिंग और अंदर देखें तो यहाँ पर आपको ये जियो की ओर से एक इनवलप दिया गया है जिसमें आपको jio offer के बारे में सारा इंफॉर्मेशन मिलता है। इसके अलावा quick start guide, user manual, warranty card दिया गया है और फोन को सेफ्टी देने के लिए आपको एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दिया गया है। कवर क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी। इसके बाद स्मार्टफोन जिसे निकाल के हम रखते हैं फिलहाल साइड में और अंदर देखें तो यहाँ आपको एक बड़े साइज का हैवी चार्जर अडेप्टर नजर आएगा। ये चार्जर है 18 वॉट का, 5 वोल्ट 2 एम्पियर, 9 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके अलावा आपको इसमें व्हाइट कलर की टाइप सी यूएसबी केबल मिल जाती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी आपको काफी अच्छी दी गई है। लास्ट में बॉक्स के अंदर आपको एक सिम इजेक्टर पिन मिलती है। अब आते हैं हम सीधे स्मार्टफोन पर। तो ये रहा हमारा स्मार्टफोन। सबसे पहले इसे रैपर से हम आजाद कर लेते हैं। इन हैंड फील ये स्मार्टफोन आपको हाथ में काफी कंफर्टेबल और स्लिम लाइट वेट लगेगा। इस पर स्क्रैच गार्ड आपको पहले से लगा हुआ मिल जाता है। ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ ये स्मार्टफोन आता है। इसके अलावा बैक पैनल देखें तो बिल्कुल फ्लैट डिजाइन आपको बैक पैनल में देखने को मिलता है। ये देखिए बिल्कुल फ्लैट है इसका बैक पैनल, जिस पर लाइट रिफ्लेक्शन भी काफी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। प्लास्टिक बॉडी है लेकिन आपको ग्लास फिनिश वाली फीलिंग आएगी। इसके अलावा नीचे वीवो की ब्रांडिंग और फिंगरप्रिंट सेंसर नजर नहीं आ रहा होगा क्योंकि इसमें आपको side mounted rear fingerprint sensor यहाँ पर दिया गया है। वहीं पर आपको पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स भी मिल जाते हैं। ऊपर की साइड आपको कैमरा सेटअप दिया गया है जहां आपको डुअल कैमरा मिलते हैं, जिसमें 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का micro camera with LED flash light दिया गया है। डेप्थ कैमरा आपको इसमें नहीं मिलता है। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर आपको दिया गया है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। ऊपर की साइड आपको सिम ट्रे मिलती है, इसे हम ओपन करके देखते हैं। तो इसमें आपको डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाते हैं, यानी कि दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड आप तीनों एक साथ लगा सकते हैं। वन टेराबाइट तक का मेमोरी कार्ड ये फोन सपोर्ट करता है। मोबाइल के लेफ्ट साइड में आपको कुछ नहीं, बिल्कुल प्लेन देखिएगा और बॉटम में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। और चलिए अब स्मार्टफोन को हम बूट कर लेते हैं। मोबाइल में आपको काफी ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। 440 निट्स की आपको इसमें ब्राइटनेस मिलती है। एज बेजल्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, जैसे सभी स्मार्टफोन के देखने को आपको मिलते हैं। नीचे से जो चिन्ह है वो थोड़ी सी ज्यादा आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। इसके अलावा स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पर दिया गया है। फालतू के प्री इंस्टॉल ऐप आपको इसमें भर भर के दिए गए हैं, हालांकि आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं। देखते हैं यहाँ पर ये शेयर चैट नाम की जो एप्लीकेशन है इसे हम हटा देते हैं फ़ोन से। जी हाँ, अनवांटेड ऐप्स को आप अपने फ़ोन से रिमूव कर सकते हैं। प्ले स्टोर से अपनी पसंद की ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले साइज की। तो 6.51 इंच की आपको इसमें H D plus I P S L C D दी गई है, जिसका aspect ratio twenty to nine. Screen resolution आपको इसमें मिलता है seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 पीपीआई की आपको इसमें मिलती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो आपको इसमें 89% का दिया गया है। मोबाइल की हाइट 164.2 मिलीमीटर, विड्थ है इसकी 76 मिलीमीटर और thikness 8 mm की आपको इसमें मिलती है। मोबाइल का वेट है 182 ग्राम और अंदर लगी है 5000 mAh की बैटरी। ये आपको मिलेगा दो कलर वेरिएंट में, डायमंड ग्लो कलर और मिडनाइट ब्लू कलर। अभी हमारे पास मिडनाइट ब्लू कलर अवेलेबल है। इसके अलावा जो भी कलर वेरिएंट आपको पसंद आता है आप परचेस कर सकते हैं। चलिए अब इसकी सेटिंग को ओपन करा जाए तो अंदर जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आता है, जिसमें सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है, जिसे हम ओपन करें तो फन टच ओएस आपको इसमें मिलता है। 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट मीडियाटेक हीलियो P35 का आपको इसमें दिया गया है। हालांकि ये जो चिपसेट है ये काफ़ी आउटडेटेड है। Four G B RAM plus one G B की वर्चुअल रैम को यहाँ पर मेंशन किया गया है। एंड्रॉइड वर्जन 11 फोन में जो स्टोरेज है वो सिक्सटी फोर जी बी का आपको इसमें मिलता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा ट्वेल्व एन एम का fabrication, graphic power V R G eight three two zero के मिलते हैं। RAM type L P D D R four X की आपको इसमें रैम मिलती है। कैमरा ऑन कर लेते हैं तो ये रहा इसका कैमरा। तो नॉर्मल मोड में हमने कैमरा को ऑन किया है, जो भी परमिशन मांगे एग्री कर दीजिए। तो कैमरा क्लैरिटी मुझे ठीक ठाक लगी, काफ़ी ब्राइट और कलरफुल कैमरा आपको इसका मिल जाता है। चलिए जूमिंग देखते हैं इसकी। तो मात्र फोर एक्स तक ही आप इससे जूम कर पाओगे। ये रही इसकी four x zoom quality. Camera आपको अच्छा मिल जाता है, लेकिन थोड़ी सी जूम पावर भी यहाँ पर बढ़ानी चाहिए थी। इसके अलावा आप पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है, अगर आप बैकग्राउंड ब्लर चाहते हैं तो वो यहाँ पर आपको मिल जाता है। पैनोरमा मोड दिया गया है। वीडियो देखें तो वीडियो आप कर सकते हैं seven twenty P, four eighty P और टेन एटी पी में सो थर्टी एफ़ के साथ। इसके अलावा आपको इसमें मोर सेटिंग देख लेते हैं तो लाइव फोटो आप कैप्चर कर सकते हैं, टाइम लैप्स, प्रोमोट, डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन स्लो मोशन आपको इसमें नहीं मिलता है। फ्रंट सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल का है। तो ये रहा काफी ब्राइट और कलरफुल कैमरा। कैमरा से जूम देखें तो फ्रंट सेल्फी कैमरा से आप जूम नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स ये था तेरह हजार रुपए के अंदर वीवो का vivo Y21। मुझे इसका डिजाइन लुक काफी कमाल का लगा। जी हाँ, आपको अगर स्लिम smartphone पसंद आते हैं तो ये smartphone आपको काफी पसंद आएगा, लेकिन जिस हिसाब का इसका डिजाइन दिया गया है उस हिसाब के आपको इसमें फीचर्स नहीं मिलते हैं। तेरह हजार रुपये इसका काफी ओवर प्राइस लगता है। जी हाँ, क्योंकि आपको तेरह हजार रुपये खर्च करने पर इसमें ना ही फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, चार्जर एटीन वोल्ट का आजकल नॉर्मल हो गया है। चिपसेट देखिए यहाँ पर मीडियाटेक हीलियो पी थर्टी फाइव, आठ नौ हज़ार रुपये के मोबाइल में मिलता है ये चिपसेट, लेकिन तेरह हज़ार रुपये में यहाँ पर वीवो दे रहा है। काफ़ी आउटडेटेड ये चिपसेट है। इसके अलावा ट्वेल्व एन एम का फैब्रिकेशन आपको इसमें दिया गया है और फोर जी बी रैम आपको इसमें मिलती है। हालांकि इस रेंज में तो आपको छः जी बी रैम तक मिल जाती है। सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज हम ठीक ठाक बोल सकते हैं। कैमरा भी आपको यहाँ पर कम दिए गए हैं, थर्टीन प्लस टू मेगा पिक्सल के, और बैटरी भी आपको फाइव थाउजेंड एम एच की मिलती है। एटीन वॉट का चार्जर तो आजकल कॉमन हो गया है, आठ नौ हज़ार रुपये के मोबाइल में भी मिल जाता है। तो कम से कम थर्टी थ्री वॉट का चार्जर आपको इसमें मिलना चाहिए था, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलना चाहिए था, जो यहाँ पर नहीं दिया गया है। इसके अलावा आपकी पसंद मैटर करती है, क्या आपको ये smartphone तेरह हजार रुपये के अंदर पसंद आया, ये हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।